Hello everyone, welcome to Rojgar with Ankit. तो चलिएगा बिना किसी देरी के आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो हम पहले लेक्चर्स में न्याय सॉरी कार्यपालिका और विधायिका बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं और आज हमारा लेक्चर होने वाला है वो है न्यायपालिका, जिसमें आज हम पढ़ेंगे न्यायपालिका के अंदर सुप्रीम कोर्ट और ये देखेंगे कि जो हमारे यहाँ पे जो न्यायपालिका है, जुडिशरी है, उसमें क्या-क्या आता है और आपको एक बहुत अच्छा सा बेसिक आइडिया और एक स्टैंडर्ड लेवल का आइडिया हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड। और आने वाले जो भी लेक्चर्स होंगे हम उनमें हाई कोर्ट और आगे आने वाली जो कोर्ट्स हैं उनके बारे में अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिएगा देखिए, अब सबसे पहले न्यायपालिका स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताऊं कि जो हमारे यहाँ पे है वो एकीकृत न्याय व्यवस्था है, इंटीग्रेटेड जुडिशरी है। इसका मतलब क्या है कि आप जैसे यहाँ पे किसी जिला न्यायालय के जो डिसीजन है, निर्णय से खुश नहीं हो तो आप इसकी अपील उच्च न्यायालय में कर सकते हो, और आप इसके भी डिसीजन से खुश नहीं हो तो आप इसकी अपील सर्वोच्च न्यायालय से कर सकते हो। तो मतलब कि सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं और सबसे जो इनमें सर्वोच्च है वो है सुप्रीम कोर्ट, जिसे उच्चतम न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय दोनों कहा जाएगा। तो कंफ्यूजन नहीं रखना है, यहीं पे ये नाम का, हिंदी नाम का कंफ्यूजन ऐसे ही क्लियर यहीं पे करते हुए चलना है। तो इस प्रकार से जुड़ी हुई चीजें हैं, इंटीग्रेटेड, ठीक है। आपने जैसे Maths में पढ़ा होगा इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब है सबको एक जगह जोड़ना और डिफरेंशिएशन का मतलब है सबको अलग-अलग करना। तो इस प्रकार से जो भारत में न्यायिक व्यवस्था है वो इंटीग्रेटेड जुडिशरी है, ठीक है, जिसमें कि हमारी सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है। और देखिए यहाँ पर यह भी याद रखना है आपको कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो केंद्र और राज्य दोनों के कानूनों को लागू करवा सकती है, जबकि आप दूसरी तरफ देखें यूएसए जो अमेरिका है वहां पे केंद्र के कानून लागू करने के लिए तो अलग कोर्ट है और राज्य के कानून लागू करने के लिए अलग कोर्ट है। जैसे आप समझे कि यूपी के कानून लागू करने के लिए बिल्कुल अलग कोर्ट होगी और पूरे जो केंद्र है वो कानून लागू करने के लिए अलग कोर्ट होगी। पर आप देख सकते हो कि अगर यूपी में भी कोई कानून लागू कराना हो तो हमारी सुप्रीम कोर्ट भी करा सकती है और हाई कोर्ट भी कराई सकती है यूपी में तो, ठीक है। तो आपको आ गया होगा समझ। तो ये हमारी सुप्रीम कोर्ट आती है भाग पांच में आर्टिकल 124 से 147 तक, आज हम यही पढ़ने वाले हैं। और नेक्स्ट में हाई कोर्ट आती है हमारा, जिसे हिंदी में उच्च न्यायालय कहा जाएगा, वो आएगा भाग छह में आर्टिकल 214 से दो, दो सौ इकतीस तक। और इसके बाद में हमारे आते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जिला न्यायालय, जिसमें होता है एक दीवानी पक्ष और एक फौजदारी साइड। तो दीवानी पक्ष में तो आप कैसे मामले ले सकते हो, जैसे टैक्स से रिलेटेड, शादी विवाह, इन सब से रिलेटेड अगर कोई मामला है, ठीक है, इन सब से जुड़ा हुआ है तो वो दीवानी साइड में, सिविल साइड में जाता है। अगर कोई मामला फौजदारी पक्ष, क्रिमिनल साइड, मतलब कि आप आपराधिक मामला जो है वो इधर फौजदारी पक्ष में जाएगा। तो अब हम देखते हैं, और ये तो हमारा एक आइडिया हो गया कि हम आने वाले लेक्चर्स में क्या देखेंगे। तो अब अपना सुप्रीम कोर्ट शुरू कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, जो हमारे भारत में है वो एकल व्यवस्था है न्यायालय की। अभी हम देख चुके हैं इंटीग्रेटेड, एकीकृत, ठीक है, वो एकल व्यवस्था है। और जो कहाँ से ली गई है, देखिए सीधा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, भारत सरकार अधिनियम 1935 से ली गई है। इसका मतलब है कि जो एकल व्यवस्था में जो हमारी कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय है, वो केंद्र और राज्य दोनों कानूनों को लागू कर सकती है। तो इस भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत हमारी बनी थी संघीय न्यायपालिका, जो बनी थी 1 अक्टूबर 1937 में। और इसकी उत्तराधिकारी, मतलब इसका जो नया रूप आया वो आई हमारी सर्वोच्च न्यायालय, जो आती है हमारी, जिसका उद्घाटन हुआ था हमारा 28 जनवरी 1950 में, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपके लिए एक होमवर्क है कि जो ये संघीय न्यायपालिका थी, ठीक है, इसके पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, इसके मतलब कि पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे, ठीक है। अभी आपको मैं ये सारे शब्द लेक्चर में समझाने वाली हूँ, तो आपको लेक्चर पूरा देख लोगे तो आप इनके आंसर्स भी अच्छे से कर पाओगे। पर क्वेश्चन मैं आपको यहीं पे दे देती हूँ। इसके आपको पहले मुख्य न्यायाधीश बताने हैं, और सर्वोच्च न्यायालय जब सुप्रीम कोर्ट बन गई तो आपको इसके पहले मुख्य न्यायाधीश बताने हैं, और वर्तमान में आ, कौन से न्यायाधीश हैं और वो कौन से नंबर के हैं, छियालीसवें नंबर के हैं, सैंतालीसवें नंबर के हैं या अड़तालीसवें नंबर के हैं, यह आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। और कृपया करके सही आंसर दीजिएगा और सर्च करके दीजिएगा। अगर आपको नहीं पता है आप गूगल सर्च या इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं। तो अब आपको मैंने यहाँ पे एक सोर्स स्रोत लिख दिए हैं कि हमारी न्यायपालिका से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं, जैसे आपने अभी यहाँ पे देखा कि भारत सरकार अधिनियम से 1935 से हमारी न्यायपालिका ली गई है, तो उसके अलावा आपने और भी चीजें पढ़ी होंगी, तो उनका स्रोत मैंने सबका एक जगह लिखा है। तो जो हमारी न्यायपालिका है, ठीक है, वो तो ली गई है हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से। जो जुडिशरी है <clears throat> वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ली गई है। और अब ये देखेंगे यूएसए से हमारे यहाँ पे क्या लिया गया है जो कि न्यायालय से रिलेटेड है। तो हमारी न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ठीक है, कि हमारी न्यायपालिका स्वतंत्र रहेगी और उसमें कार्यकारी आके अपना पैर नहीं लड़ाएगी बिना बात। न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत, मतलब कि जुडिशियल रिव्यू, कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो देख सकती है कि ये मामला सही है कि नहीं, संवैधानिक है कि नहीं, और अपने जो लिए गए पुराने निर्णय हैं उन्हें भी हमारी सुप्रीम कोर्ट दोबारा देख सकती है। और ये क्या है, उच्चतम न्यायालय के उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, और एचसी मतलब उच्च न्यायालय हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को उनके जो पद से हटाया जाता है ना, उसका ये जो प्रक्रिया है ये भी हमारी कहाँ से ली गई है, यूएसए से ली गई है। और कनाडा से देखिए, एक अब ये चीज वाली हमारी कनाडा से ली गई है कि जो उच्चतम न्यायालय की परामर्शी न्याय निर्णय, अभी आपको मैं बताती हूँ, ये हमारा संविधान का शब्द है, अब आपको इसका साधारण मतलब मैं बताती हूँ, इंग्लिश में से कहा जाएगा advisory jurisdiction of the court. तो ये आती है हमारी आर्टिकल 143 में। इसके अंदर क्या है, जो हमारे राष्ट्रपति जी हैं, हमारी जो उच्चतम न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट है, उससे एडवाइस मांग सकते हैं, सलाह मांग सकते हैं। तो वो जो सलाह है वो आर्टिकल 143 के अंदर आती है। और ये एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन कहाँ से ली गई है, ये कनाडा से ली गई है। तो इसके बारे में भी हम अभी डिटेल में पढ़ने वाले हैं, सब जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ है ये हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। और देखिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये जितने भी स्रोत हैं मैं कई बार वीडियो में बता चुकी हूँ, इनके लिए एक मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, पर आपको मैं बीच बीच में इसलिए बता देती हूँ ताकि आपको वीडियो में ये ना पता चले कि ये ना लगे कि ये सारी चीज़ें हवा में कहाँ से आ गई हैं, आपको कुछ पता रहे कि भाई इनका बैकग्राउंड क्या है और हम ये कहाँ कहाँ पढ़ चुके हैं। अब पढ़ते हैं चलिएगा उच्चतम न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट है। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट, सबसे पहले मैं आपको हल्का सा आइडिया ले लो कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उसका मोटो क्या है, उसका मतलब क्या है। एक लाइन जो लिख, एक लाइन जो लिखी रहती है वो किसी चीज़ का मोटो बताती है। तो हमारी उच्चतम न्यायालय का मोटो है यतो यथो धर्मस्ततो जय, मतलब कि जहाँ पे सही है, जहाँ पे धर्म है वहां पे विजय होगी। इसका सीधा सा हल्का मतलब ये है। तो अब देखते हैं कि अब हमारी उच्चतम न्यायालय का गठन देखते हैं कि हमारे उच्चतम न्यायालय में एच हाई कोर्ट सॉरी हाँ सुप्रीम कोर्ट में कितने जज हैं, ठीक है। तो हमारी सुप्रीम कोर्ट में जब ओरिजिनल, जब मूल जब मूल सुप्रीम कोर्ट बनी थी स्टार्टिंग में, तो उसमें जो जज की संख्या थी वो आठ थी, ठीक है। कितनी थी? आठ। तो देखिए आप इसको कैसे याद रखोगे, आप इसको आठ नहीं याद रखोगे, आप इसको सेवन प्लस वन करके याद रखोगे। तो देखिए जब यहाँ पे शब्द यूज हो रहा है ना एच सी के न्यायाधीशों, तो इसका मतलब है कि ये हमारा न्यायाधीश, न्यायाधीश का मतलब है जज, और इसमें है हमारा मुख्य न्यायाधीश of chief justice of India, मतलब भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, दोनों शब्द इसमें आ जाते हैं, ठीक है। अगर आपके लिए एक ऐसा शब्द यूज हो जिसमें क्यों अन्य न्यायाधीश, तो अन्य न्यायाधीश का मतलब है कि उसमें हमारे मुख्य न्यायाधीश नहीं आएंगे। मुख्य का मतलब यह है कि इन सब में हेड है, जितने भी हमारे सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश होंगे उन सब के ये हेड हैं। तो अब यहाँ पे आप देखिए सात तो हो गए इसमें अन्य न्यायाधीश, और ये एक है हमारे मुख्य न्यायाधीश। आ गया होगा आपको समझ। अब देखिए ये शब्द बार बार यूज होने वाले हैं, अन्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश, तो आपको अब इनमें अंतर इनमें अंतर याद रखना है और कंफ्यूजन नहीं रखना है। तो ये देखिए अब 2008-9 में क्या करा गया, उस ये बढ़ते बढ़ते ऐसे 8 से 26 आ गई। तो अब आपको ये कब बढ़ी, कितनी बढ़ी, 8 से 26 कैसे आई, इतना कुछ आ, इसको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। बस आप, आपको तो अभी ये याद रखना है, ठीक है, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये याद रखना है। फिर भी बैकग्राउंड के लिए ये 26 थी 2008 में इसके लिए कानून लाया गया और वो 2009 में पास होके उसे क्या कर दिया गया, 26 की जगह इसको 31 कर दिया गया। अब आपको 26 कैसे याद रखनी है, 25 प्लस 1, तो 25 में तो आ जाते हैं अन्य न्यायाधीश, जिन्हें इंग्लिश में बोला जाता है अदर जजेस, ठीक है। और यहाँ पे आ जाते हैं प्लस वन कौन है, सी जी, सी जे आई। देखिए थोड़े इसके इंग्लिश नेम है वो बहुत आसान है, क्योंकि यहाँ पे न्यायाधीश के लिए तो जज शब्द का यूज प्रयोग किया जाएगा और जो मुख्य न्यायाधीश है उनके लिए chief justice of India. But Hindi में क्या है, न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश, थो, थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। तो आपको बस ध्यान रखना है कि न्यायाधीश के सामने मुख्य वर्ड जो शब्द है वो लिखा हुआ है या नहीं। तो 2008-9 में इसको बढ़ा के 31 कर दिया गया, 31 में 30 प्लस वन आप याद रखोगे। अब 2019 में लेटेस्ट इसे क्या किया गया है, इसे 34 किया गया है, अब इसे 33 प्लस वन, ठीक है, कर दिया गया है। अब देखिए आप कहीं पे भी अब इसे 35 भी लिखा देखोगे, पर मेरी जानकारी के हिसाब से जो मैंने स्टैंडर्ड बुक देखी है और जहां पे मैंने साइट पे चेक किया है वहां पे ये डेटा 34 है, तो आपको ये 35 नहीं याद रखना है। और इसमें भी क्या है, 33 प्लस वन, मतलब कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनको लगा के ये 34 है। आ गया होगा आपको इसका भी गठन समझ, और इस गठन से रिलेटेड आपको मैं आशा करूंगी कि आपको कोई डाउट ना रहे, ठीक है। अब अब देखते हैं कि आर्टिकल 124 इसी के बारे में बात करता है कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी स्थापना और गठन किस प्रकार होगा, ये हमारा आर्टिकल 124 बात करता है। अब आर्टिकल 124 में जो क्लॉज है, सब क्लॉज, इसको क्लॉज बोला जाएगा, बट आपको ये इतना भी नहीं, बस आप ये याद रखिएगा कि आर्टिकल 124 ही बात करता है कि जो एससी के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होगी, ठीक है। ये इसमें बात करता है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करेंगे और मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, अभी मैंने न्यायाधीश और अभी मैं बोला मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों, ठीक है, जो राष्ट्रपति हैं वो अन्य न्यायाधीशों की सलाह लेंगे और अगर उन्हें जरूरी लगता है तो वो उच्च उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट है उनके न्यायाधीशों की भी सलाह ले सकते हैं, उनसे भी परामर्श कर सकते हैं, ठीक है। अब ये शब्द सुनिएगा, परामर्श कर सकते हैं। तो और इसमें यह भी लिखा हुआ है कि जो मुख्य न्यायाधीशों के अतिरिक्त और भी कोई अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति होगी तो उसमें मुख्य न्यायाधीश का परामर्श होना जरूरी है। अब तो ये जो परामर्श परामर्श शब्द आ रहा था इस पे हो गया विवाद, क्योंकि इस परामर्श का शब्द का मतलब क्या है कि क्या ये जो अन्य न्यायाधीश हैं और ये सब जो मिलके राष्ट्रपति को, यहाँ पे राष्ट्रपति का मतलब आप समझ सकते हो कैबिनेट से, क्योंकि राष्ट्रपति तो अपने मन से करेंगे नहीं, कैबिनेट जो उनको सलाह देगी। पर यहाँ पे ये कि ये जो परामर्श शब्द का मतलब है, अब आप परामर्श, मैं आपको परामर्श दूं तो क्या आप पे मेरा परामर्श बाध्यकारी होगा, या आपको सिर्फ मानना है, या वो कान पे ही सुन के इग्नोर कर देना है, आपको अपनी मर्जी से करना है। तो ये ही राष्ट्रपति और इनके संदर्भ में परामर्श शब्द पे हो गई, थोड़ी बहस छिड़ गई और उस पर बहुत सारे केस गए। तो उन वाले इस परामर्श शब्द की व्याख्या करते करते अब जो आता है वो आता है कॉलेजियम सिस्टम, जिसे कॉलेजियम सिस्टम से ही हमारी जो एससी के न्यायाधीश हैं और ये सब है उनकी नियुक्ति होती है। सेम ये हम हाई कोर्ट वाले केस में भी पढ़ेंगे, बट अभी हम इसको एस सुप्रीम कोर्ट से ही रिलेटेड रखते हैं, और जब मैं आपको हाई कोर्ट का बताऊंगी तो वहां पे मैं दोनों को आपको रिलेट कर दूंगी। अब ये क्या होता है, 1982 में जो मामला है ये पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट की। परामर्श का मतलब क्या है, क्योंकि भाई अब ये हो क्या रहा है, परामर्श समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि देखिए ये क्यों पहुंचा, पहले तो आपको मैं एक हल्की सी बैकग्राउंड बताऊं, आपको इतना ये ये याद रखने की जरूरत नहीं है जो मैं बता रही हूँ। बट ये कि जब 1950 से 1973 तक क्या हो रहा था कि जो उच्चतम न्यायालय में जो भी न्याय, मुख्य न्यायाधीश बनते थे, वरिष्ठतम बनते थे, तो जो उनमें सबसे सीनियर जज होते थे उनको मुख्य न्यायाधीश बनाया जाता था। पर 1973 में इस व्यवस्था का हनन हो गया, मतलब कि उन्होंने जो सीनियर जज थे उनको छोड़ के किसी दूसरे व्यक्ति को जज बना दिया, sorry chief justice of India बना दिया। तो इस प्रकार से उनके पास में केस जाता है। तो 1982 में जब ये केस सुप्रीम कोर्ट के पास में जाता है तो इसको बोला जाता है प्रथम न्यायाधीश मामला, फर्स्ट जज केस। तो इसमें जो ये परामर्श शब्द की व्याख्या देते हैं तो ये देते हैं कि परामर्श का मतलब सहमति नहीं, सिर्फ विचारों का आदान प्रदान है। इन्होंने कह दिया 1982 में कि हमारे यहाँ पे परामर्श का मतलब है वो सिर्फ सहमति नहीं है, मतलब कि आपको ये बात सहमत होना नहीं पड़ेगा, सिर्फ आप विचारों का आदान प्रदान कीजिएगा। बट फिर ये सेकंड जज केस में, द्वितीय न्यायाधीश मामले 1943 में वापस से ये वाला केस फिर सुप्रीम कोर्ट के पास में जाता है, ठीक है, क्योंकि वो संतुष्ट नहीं हुए लोग तो फिर वापस से सुप्रीम कोर्ट में जाता है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट कह देता है कि परामर्श का मतलब है सहमति प्रकट करना। तो देखिए ये ही जुडिशियल रिव्यू है, न्यायिक पुनरावलोकन है कि जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है वो अपने पुराने कहे गए निर्णय को दोबारा भी बदल सकती है। तो पहले तो और कुछ बोला, पर उन्नीस सौ तिरानवे में बोल दिया कि परामर्श का मतलब सहमति प्रकट करना है। फिर ये वाला केस दोबारा से तृतीय जज केस में, थर्ड जज केस में उन्नीस सौ अट्ठानवे में जाता है सुप्रीम कोर्ट के पास में। तो सुप्रीम कोर्ट इसमें बना देती है, यहीं पे हमारा जो कॉलेजियम सिस्टम है वो विकसित होता है। और ये है क्या, तो इसमें बोल दिया कि एक तो हो गया इसमें चीफ जस्टिस, जो जो हमारे न्यायाधीश नियुक्त करेंगे सुप्रीम कोर्ट के, उनमें एक तो हो गया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है, और ये चार हो गए सीनियर मोस्ट जज। तो ये करेंगे मिलके सारे के सारे एक नाम सजेस्ट जो करेंगे हमारे राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति उसको नियुक्त करेंगे, ठीक है।
ये होता है हमारा कॉलेजियम सिस्टम, जो कि थर्ड जज केस से उन्नीस सौ अट्ठानवे से ये ही चला आ रहा था। बट 2014 में क्या होता है कि सरकार को ये लगता है थोड़ा कि उनको चुल लगती है कि चलिएगा भैया हट, अब हम करेंगे जो न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति, तो आता है उन्नीसवा सॉरी निन्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम। ये देखिए मैंने शॉर्ट में लिखा है सी ए ए, इसका मतलब है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2014। तो इसमें क्या किया गया, इसमें N J E C, N J A C न्याय, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, ये बना दिया गया, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। इसमें कहा गया कि ये करेगा अब नियुक्ति, ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ये इसको हटा के इनकी नियुक्ति करेगा, ठीक है। पर आपको तो पता ही है कि सुप्रीम कोर्ट है, उसके पास में तो केस जाना है, तो फिर इस वाले केस में इसको बोलते हैं चौथा जज केस, जो कि 2015 में हुआ। इसने इसको असंवैधानिक करार दे दिया और बोल दिया कि क्योंकि इसकी पता है इसकी संरचना कुछ इस प्रकार थी, इसमें हमारे न्याय के जो मंत्री हैं वो भी होने वाले थे, मतलब इस पे सरकार का कंट्रोल ज्यादा हो जाता। पर फिर सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि ये ऐसा नहीं हो सकता, हम स्वतंत्र हैं और हम अपने हिसाब से अपना जो क्या कहते हैं न्यायाधीश है हम अपने हिसाब से नियुक्त करेंगे और उसमें सरकार का कुछ हमें ज़्यादा हाथ नहीं चाहिए। और अगर ये होता है तो वो बोलते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बोलती है इससे हमारी न्यायिक स्वतंत्रता बाधित होगी, तो इसलिए 2015 में असंवैधानिक करार दे दिया गया। तो अभी भी जो नियुक्ति होती है वो इसी वाले कॉलेजियम सिस्टम के हिसाब से होगी, ठीक है। आ गया होगा समझ आपको। अब चलते हैं, अब हमने नियुक्ति देख ली, अब किस व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जा सकता है, तो उसकी क्या-क्या योग्यताएं हैं। तो अब इसमें योग्यता है आर्टिकल 124 3 में दी गई हैं। तो ये हमारा पहली जो सबसे इसमें योग्यता है कि वो भारत का नागरिक हो, ठीक है, बस ये। और दूसरी योग्यता है, देखिए आपको इस, ध्यान से सुनना है कि वह कम से कम किसी हाई कोर्ट में पांच साल के लिए न्यायाधीश रहा हो। यहाँ पे किसी हाई कोर्ट का मतलब आप ले सकते हो कि यहाँ तो वो एक हाई कोर्ट में रहा हो या दो हाई कोर्ट में मिलके या तीन हाई कोर्ट में मिलके, जैसे भी वो हाई कोर्ट में रहना चाहिए पांच साल के लिए न्यायाधीश। ऐसा हो सकता है वो दो साल यूपी की में रह लिया हो, दो साल वो हरियाणा में रह लिया हो, एक साल कर्नाटका में, पर वो पांच साल आप सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट में न्यायाधीश रहना चाहिए, हाई कोर्ट में जज रहना चाहिए, ठीक है। और या तो ये वाली कंडीशन पूरी हो या फिर दूसरी कंडीशन है कि वो दस वर्ष तक वकील रह चुका हो, एडवोकेट रह चुका हो हाई कोर्ट में। अब आप ये समझ सकते हो कि यहाँ पे दस वर्ष का मतलब ये नहीं कि वो सिर्फ एक ही हाई कोर्ट में रहा हो, वो अलग-अलग हाई कोर्ट में भी हो सकता है। और एक और कंडीशन है, इन तीनों में से एक कोई सी भी कंडीशन फुलफिल हो सकती है। तो इसका मतलब है कि राष्ट्रपति उसे समझे कि वो एक सम्मानित न्यायवादी है, उस व्यक्ति को बहुत अच्छी न्याय की नॉलेज है, पकड़ है, ये सब है, ठीक है, तो भी राष्ट्रपति उसे क्या बना सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बना सकते हैं, जज बना सकते हैं। तो ये वाली आ कंडीशन है, ठीक है। अब आपको आ रहा होगा कि इसकी क्या कुछ न्यूनतम एज है कि नहीं। तो देखिए हमारे संविधान में इनकी न्यूनतम एज का कोई वर्णन नहीं है। तो आपको देखिए अब क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के लिए मिनिमम आयु, न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। तो आपके ऑप्शन होंगे। अब आपको पता है कि कुछ न्यूनतम आयु नहीं दी गई है तो कोई न्यूनतम आयु का वर्णन नहीं है। पर ये नहीं कि 16 साल का 15 साल का बच्चा बोले जज बनने के लिए, उसके लिए तो कुछ एग्जाम्स वगैरह कोई प्रोसीजर है वो फॉलो करना पड़ेगा तभी वो जाके बन सकता है, पर कोई न्यूनतम आयु नहीं दी गई है। और उनको रिटायरमेंट एज है, जो सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज है वो है पैंसठ साल, ठीक है, पैंसठ साल है। पर इनका कोई कार्यकाल तय नहीं है, मतलब ये नहीं है कि वो पांच वर्ष के लिए सुप्रीम कोर्ट के जज रह सकते हैं, दस वर्ष के लिए रह सकते हैं, पंद्रह वर्ष के लिए रह सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जब वो सुप्रीम कोर्ट के जज बन जाएं तब तक वो हटाए ना जाए उनके पद से, और वो पैंसठ वर्ष की आयु तक रह सकते हैं, ठीक है। अब इनका देखिए आपको बताऊं मैं 125 में ही इनके वेतन के बारे में बात करी जाती है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वगैरह हैं इनका वेतन कैसे आएगा, वेतन भत्ते वगैरह। तो देखिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी जो सैलरी है इस टाइम पे दो लाख अस्सी हजार रुपये पर मंथ है, ये भी 2018 में ही बढ़ाई गई है। और जो अन्य न्यायाधीश है उनकी जो सैलरी है वो ढाई लाख रुपए पर मंथ है, ठीक है। ये आपको एक हल्का सा आइडिया रखना है। और देखिए इनको पेंशन किस हिसाब से मिलेगी, तो जो ये अपनी लास्ट सैलरी लेंगे उसका 50% इनको पेंशन मिलती रहेगी लाइफ टाइम। और इनकी शपथ जो आती है वो आर्टिकल 124 में आती है। अब वो ये शपथ किसको देते हैं, ये शपथ देंगे राष्ट्रपति जी को, और एक त्याग पत्र भी राष्ट्रपति जी को ही देंगे। तो आपको ये चीजें याद रखनी है। और आपको जो मैंने आपको टेबल बताई है बनाने के लिए, तो आपको अब उस टेबल में लिखना है कि जो न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं, वो शपथ किसके सामने लेंगे, राष्ट्रपति के सामने, और त्याग पत्र भी किसको देंगे, राष्ट्रपति को। तो आपको अब ये ऐसे आपको आपको टेबल में अपडेट कर लेना है, ये वाला जो यहाँ पे अभी बताया है। अब हमने ये सब देख लिया, अब ये देखेंगे कि इनको न्यायाधीश को उनके पदों से कैसे हटाया जाता है, ठीक है। जो आ, हमारे जो जज हैं इनके न्यायाधीश को हटाने का जो हमारे संविधान में दो आधार दे रखे हैं, एक तो दे रखा है कि दुर्व्यवहार, प्रूव्ड मिसबिहेवियर, इसमें करप्शन वगैरह सब कुछ आ जाएगा, और एक दे रखा है सिद्ध कदाचार, ठीक है। ये थोड़े हिंदी के शुद्ध शब्द हैं, कृपया करके इनको हल्का सा दिमाग में रख लीजिएगा, मतलब रटना नहीं है, बस हल्का सा एक आइडिया रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में यही शब्द पूछ के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसका मतलब है इनकैपेसिटी, कि वो उस पद के लिए योग्य अब नहीं रहे हैं, ठीक है। तो अब इसको कैसे हटाया जाएगा, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इनको हटाने के लिए अगर संसद में कोई प्रस्ताव आता है तो लोकसभा में उसे 100 सदस्य मंजूरी देंगे तब वो प्रस्ताव आएगा, और राज्यसभा में यदि 50 सदस्य उसको मंजूरी देते हैं तो वो प्रस्ताव राज्यसभा में आएगा। अब वो प्रस्ताव जाएगा, इसके बाद में हमारा अगर लोकसभा में आता है तो अध्यक्ष के पास में, अगर राज्यसभा में आता है तो सभापति के पास में। देखिए, अगर जिनको डाउट आ रहा है ये अध्यक्ष सभापति क्या है तो कृपया करके पुरानी वीडियो देखिएगा, मैं वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको बता चुकी हूँ। और देखिए, जिनको भी ऐसे कोई डाउट आते हैं कृपया करके पुरानी वीडियो देखिएगा, क्योंकि अभी हम यहाँ पे जुडिशरी पढ़ रहे हैं तो मैं अब यहाँ पे आपको कार्यपालिका या विधायिका पूरा ला के नहीं समझा सकती हूँ, तो क्योंकि बहुत ही गड़बड़ हो जाएगी, गड़ पता ही नहीं चलेगा, बीरबल की खिचड़ी बन जाएगी, तो इसमें क्या क्या हो गया, ठीक है। तो अब बस आप इतना रखिएगा, जो लोकसभा के जो हेड होते हैं, ठीक है, वो होते हैं हमारे अध्यक्ष, और जो हमारे राज्यसभा में जो उनके सबके हेड होते हैं वो होते हैं हमारे सभापति, और जो कि हमारे उपराष्ट्रपति भी होते हैं। तो ये क्या कर सकते हैं, इस प्रस्ताव को या तो स्वीकार भी कर सकते हैं या इसे अस्वीकार भी कर सकते हैं। इतना आपको याद रखना है। अगर उन्होंने स्वीकार कर लिया, अस्वीकार कर दिया तो बात खत्म, उन्होंने उसे परमिशन नहीं दी, पर वो स्वीकार कर लेते हैं तो अब उसमें क्या रहेगा कि ये तीन जो सदस्यीय समिति का गठन करेंगे, ये तीन सदस्यों की समिति बनाएँगे, और देखिए उन तीन सदस्य में उसमें कौन कौन होंगे, मुख्य न्यायाधीश होंगे या उच्चतम न्यायालय के कोई न्यायाधीश होंगे, दूसरे होंगे किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, और तीसरे होंगे कोई प्रतिष्ठित न्यायवादी जो कि हमारे राष्ट्र राष्ट्रपति या सॉरी ये ये डिसाइड करेंगे अध्यक्ष और सभापति, ठीक है। अगर ये तीन सदन सदस्यीय समिति उन पर जाँच करेगी जिस व्यक्ति के खिलाफ मैं ये हटाने की जो प्रक्रिया है वो चलाई जा रही है, तो अगर ये तीन सदस्यीय समिति दोषी पाती है उस व्यक्ति को, तो ये विशेष बहुमत द्वारा दोनों सदनों से पास होगा, और ये दोनों सदनों से पास होकर किसके पास में जाएगा आप बताइएगा, मैंने खाली स्पेस छोड़ा है, किसके सिग्नेचर से ये आ, पास होगा बाद में, ये राष्ट्रपति आएगा, यहाँ पे प्रेसिडेंट आएगा, तो आप लिखिएगा, आप ही अपडेट करिएगा इसको, ठीक है, यहाँ पे प्रेसिडेंट आएगा। और आपको मैं बताऊँ कि ये वाली जो प्रक्रिया है, इनको हटाने वाली प्रक्रिया है, न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश को हटाने वाली प्रक्रिया, ये हमारी महाभियोग जैसी है जो कि हमने पढ़ी थी राष्ट्रपति के उसमें, इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट जैसी है, पर संविधान में इनको हटाने के लिए महाभियोग शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है। ये चीज आपको याद रखनी है। प्रक्रिया उस जैसी है पर महाभियोग शब्द का प्रयोग इसके लिए नहीं होता है। तो आ गया होगा आपको समझ। अब आपको यहाँ पे मैं बताऊँ कि पहले ऐसे जो हमारे आ, सुप्रीम कोर्ट के जज थे वो कौन थे, वो थे वी रामास्वामी, जिसके खिलाफ ये वाला जो मुकदमा लाया गया था उन्हें हटाने की कोशिश करी गई थी, ये करी गई थी, वो थे वी रामास्वामी, जो उन्नीस सौ इक्यानवे तिरानवे की बात है। तो इसे क्यों हटाया गया, हटाने की कोशिश करी जा रही थी वी रामास्वामी को, इन पे आ, जो चार्ज थे, इन पे जो आ, जो चार्ज लगाए गए थे कि इन पे अपराध जो भी था वो लगाए गए थे, मुकदमा जो लगाया गया था उसमें ये था कि जब ये पंजाब और हाई कोर्ट के जो हाई पंजाब की जो हाई कोर्ट है और हरियाणा की हाई कोर्ट है, जब ये उसमें थे तो इन्होंने पैसे का बहुत ज़्यादा खर्च किया था, सरकारी बंगलों में रहे थे, बहुत पैसा खर्च किया था उन्होंने वहाँ पे, तो कुछ इस प्रकार के आरोप थे, तो पर ये वी रामास्वामी हट नहीं पाए थे।
लोकसभा में, क्योंकि वो वाला जो इनके लिए प्रस्ताव लाया गया था वो लोकसभा में पास नहीं हो पाया था। और देखिए अभी आपने लेटेस्ट देखा होगा 2018 में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे उस टाइम पे दीपक मिश्रा, ठीक है, उनको हटाने के लिए भी ऐसे ही कुछ प्रस्ताव लाया गया था जो कि कपिल सिब्बल, कपिल सिब्बल जी ने लाया गया था प्रस्ताव। उसमें कुछ उन्होंने बताया था कि क्या-क्या आधार हैं, ये ऐसे मतलब ये सही से नहीं कर रहे हैं, आपको इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा हल्का आइडिया रखना है। तो पर ये जो वाला प्रस्ताव है ये वाला इसी स्टेज पे खारिज हो गया था 2018 में। अध्यक्ष ने जो सॉरी हमारे राज, राज्यसभा के सभापति हैं उन्होंने इसको यहीं पे ही मना कर दिया था, तो इससे वो आगे बढ़ नहीं पाया था और वो पहले राज्यसभा में लाया गया था। ठीक है, इतना आइडिया आपको रखना है। अब हम चलिएगा, अब हम बढ़ते हैं आगे और आप कुछ शब्द हैं जो आप देखते हो एग्जाम में या कहीं पे भी। तो एक होता है कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश, जो कि आता है हमारा आर्टिकल 126 में, जिसे इंग्लिश में बोला जाएगा acting chief justice of India. तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो राष्ट्रपति है वो किसी न्यायाधीश को भारत के उच्चतम न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर सकते हैं। उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि जब मुख्य न्यायाधीश का पद खाली हो, ठीक है, यहाँ पे मैं मुख्य शब्द यूज कर रही हूँ न्यायाधीश से पहले, तो वो आपको ध्यान से सुनना है। और दूसरा कंडीशन क्या है इसमें कि अस्थायी रूप से मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित हों। और तीसरी कंडीशन है इसमें कि मुख्य न्यायाधीश को जो उनकी ड्यूटीज मिली हैं, उनके दायित्व और कर्तव्य मिले हैं, उनका वो अच्छी तरह से निर्वहन नहीं कर पा रहे हैं। तो इन वाले तीन केस में राष्ट्रपति जी जो हैं वो भारत के लिए कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश को अपॉइंट कर सकते हैं। अब एक आपने शब्द और सुना होगा तदर्थ न्यायाधीश, एडॉक जजेस, जो आते हैं आर्टिकल 127 में। आपको बस इसमें क्या याद रखना है कि जब कोरम पूरा नहीं होता, मतलब कि कोरम का मतलब आपको पता है जो मिनिमम लोग हैं, ठीक है, किसी भी मीटिंग को स्टार्ट करने के लिए चाहिए ही चाहिए। मतलब कि आप समझिएगा कि जैसे एग्जाम्पल मैं आपको लोकसभा राज्यसभा का कोरम बता चुकी हूँ ना कि उनकी जो सदस्य संख्या जितनी होती है उसका एक दसवां हिस्सा होना चाहिए, वन टेंथ हिस्सा उसका होना चाहिए, अन्यथा मीटिंग शुरू नहीं करी जा सकती। तो ऐसे ही उनके लिए कोई कोरम की जरूरत होती है <clears throat> सुप्रीम कोर्ट में। तो जब कोरम पूरा ना हो तो करने में स्थायी न्यायाधीश, मतलब जो परमानेंट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनकी संख्या कम हो रही हो, तो जो हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, किसी उच्च न्यायालय के किसी जज को अस्थायी काल के लिए जो उच्चतम न्यायालय है उसका तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त कर सकते हैं। आप ये देख सकते हो, यहाँ पे मैंने लिख दिया है बहुत शॉर्ट में कि कोरम पूरा ना हो तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया किसी एचसी के, किसी हाई कोर्ट के न्यायाधीश को अस्थायी काल के लिए सुप्रीम कोर्ट का तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त कर सकते हैं। <clears throat> ठीक है, तो अब आपको ये समझ आ गया होगा। ठीक है, अब आप इससे देखिए एक और आपने सुना होगा सेवानिवृत्त न्यायाधीश, यहीं पे आप सुन लीजिएगा उसको, वो आर्टिकल 128 में आता है और वो बोलता है कि किसी भी समय भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं <clears throat> उच्चतम न्यायालय के या उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जो न्यायाधीशों को उन्हें जरूरत पड़े किसी इमरजेंसी की सिचुएशन में, तो जो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, जो हट चुके हैं, उन्हें भी बुलाया जा सकता है। ये हमारा आर्टिकल 128 इसका बात करता है। और यहीं पे आपको मैं एक और <clears throat> एक और सुप्रीम कोर्ट के बारे में फैक्ट बता दूं कि जो हमारा उच्चतम न्यायालय का स्थान है वो हमारा संविधान ने घोषित किया है कि वो हमारा नई दिल्ली में होगा। ठीक है, पर वो मुख्य जो संविधान है हमारा वो मुख्य न्यायाधीश को अधिकार देगा कि वे उच्चतम न्यायालय का स्थान कहीं और भी नियुक्त कर सकते हैं, पर इसके लिए उन्हें राष्ट्रपति की परमिशन की ज़रूरत होगी, वो राष्ट्रपति से पूर्व अनुमति लेके ही कर सकते हैं। बट ये कोई ज़रूरी नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है उन पे कि सुप्रीम कोर्ट को और कहीं पे भी स्थापित किया जाए। तो अभी इसीलिए फ़िलहाल जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसकी जो सीट है वो दिल्ली में ही है। बट अभी देखिए कुछ एक साल पहले उस पर डिबेट भी चली थी कुछ महीने पहले कि सुप्रीम कोर्ट एक दिल्ली में है। ठीक है, अब अगर किसी को दिल्ली तो यहाँ पे है, अगर किसी नॉर्थ ईस्ट वाले को सुप्रीम कोर्ट में कोई काम होता है तो भाई इतना दिल्ली कहाँ तक उन्हें चल के आना होता है, कितनी दूर नॉर्थ ईस्ट होता है, जरा मैप अपने माइंड में याद रखिएगा। या किसी को साउथ इंडिया वाले को काम है, केरल वाले को काम है, उन्हें दिल्ली आना पड़ता है। तो ये मतलब बहस चली थी, इस पर लोगों ने अपने विचार रखे थे। वेंकैया नायडू जी ने भी बोला था कि जो सुप्रीम कोर्ट की सीट्स हैं वो कहीं और भी सरकार को, जो हमारी राष्ट्रपति जी हैं, इनको सोचना चाहिए। पर अभी देखिए अभी तो उस पर कोई आगे बात नहीं बन पाई है, जैसे ही आपको बनेगी पता चल जाएगा। बट अभी आपको ये याद रखना है कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट की सीट है वो सिर्फ हमारी दिल्ली में ही है। ठीक है, तो चलिए मैं आपको एक और बात बताऊं जो आप न्यूज़ में देखते हो या आपके एग्जाम में आने की चांस है कि देखिए एक आपने पीठ सुना होगा ना कि इतने न्यायाधीशों की पीठ ने, इतने जो न्यायाधीशों की, इतने जज की बेंच ने ये निर्णय लिया, इतने जज की बेंच ने ये निर्णय लिया, ठीक है, तो वो कैसे कहाँ से आता है? तो देखिए अगर कोई संवैधानिक मामले पे कोई निर्णय लेना है या राष्ट्रपति द्वारा सुप्रीम कोर्ट से जो सलाह ली जानी है वो आर्टिकल 143 के तहत, तो इन सब पे कम से कम पांच जज की बेंच होनी चाहिए। <coughs> सॉरी, इन सब के लिए कम से कम पांच जज की बेंच होनी चाहिए। और वो न्याय, इसे आप हिंदी में ये भी यूज कर सकते हो, न्यायाधीशों का पीठ, वो कितनों का होना चाहिए? वो पांच का होना चाहिए। और इसमें अन्य मामले जो सामान्य तौर पे अन्य मामले होते हैं इनके अलावा उसमें तीन न्यायाधीश की बेंच भी घोषित करी जा सकती है। ये यहाँ पे है कम से कम। बाकी तो आपने देखा हो कुछ केस में नौ न्यायाधीश की बेंच बैठी है, कुछ में ग्यारह की बैठी है, बट मैंने आपको मिनिमम बताया है यहाँ पे।
ठीक है, अब अब यहाँ पे हम कुछ पढ़ लेते हैं जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है, उसके कोई क्षेत्र अधिकार हैं, उनकी क्या शक्तियाँ हैं, क्या पावर है, जो कि क्वेश्चन आने के चांसेस यहीं से भी रहते हैं काफी। तो देखिए अब आपकी उनको पावर मैं पॉइंट वाइज में बताऊँगी। तो पहली जो पावर है उनकी है वो मूल क्षेत्राधिकार, जिसे बोला जाएगा ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, जिसे प्रारंभिक क्षेत्राधिकार भी बोला जाता है। ये आती है हमारी आर्टिकल 131 में। अब आपको यहाँ पे क्या याद रखना है, ये देखिए आपको कंडीशन याद रखनी है। यहाँ तो एक तरफ केंद्र है और उसकी दूसरी तरफ है एक या एक से अधिक राज्यों के बीच में विवाद है, या दो, दो या अधिक राज्यों के बीच में खुद में ही विवाद है, ठीक है, और या केंद्र प्लस राज्य, मतलब एक तरफ तो केंद्र है और कुछ राज्य हैं और दूसरी तरफ कुछ राज्य हैं, इस प्रकार का भी विवाद हो सकता है, ठीक है। तो इन सारे मामलों में, इन सारे जो ये संघीय विवाद हैं, इनके मामलों में जो सारी पावर है हमारी वो सुप्रीम कोर्ट के पास में है। इस वाले मामले में हाई कोर्ट के पास में कोई पावर नहीं है, इसीलिए इसे कहा जाता है exclusive original jurisdiction. Original jurisdiction का तो मतलब हो गया मूल न्याय क्षेत्र, कि मतलब इनके पास में ये पावर है। एक्सक्लूसिव विशेष का मतलब है खाली ये पावर सिर्फ ओनली सुप्रीम कोर्ट के पास में है, ठीक है, इसमें कोई हाई कोर्ट के पास में, इन वाले मैटर्स में हाई कोर्ट के पास में कोई पावर नहीं है, इसीलिए इसे कहा जाता है विशेष मूल न्याय क्षेत्र। अब आपको यहाँ पे एक याद रखना है कि जो अंतरराज्यीय जल विवाद होते हैं, ठीक है, उस वो इसमें नहीं आती है, वो हमारी इसका अलग ही है, आर्टिकल दो सौ बासठ में आती है, ये मैं आपको पढ़ाऊँगी आर्टिकल दो सौ बासठ में कैसे पार्लियामेंट संसद क्या करती है, बट ये वाला जो विवाद है ये वाला हमारा सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार के अंदर नहीं आता है। अब दूसरा अधिकार देख लेते हैं। दूसरा अधिकार है हमारा न्यायाधीश का अधिकार, रिट ज्यूरिसडिक्शन, जो कि हमारी आर्टिकल 32 में हमारी सुप्रीम कोर्ट के लिए आती है। और हम देखिए अभी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ कि पाँच प्रकार की जो रिट रिट ज्यूरिसडिक्शन है, मैंने आपको बहुत अच्छे से वो पढ़ाई थी फंडामेंटल राइट्स वाले चैप्टर में, तो कृपया करके एक बार आप वो वहाँ से रिवाइज करिएगा। यहाँ पे मैं आपको बस उनके नाम बता देती हूँ कि बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, ठीक है, एवं अधिकार प्रेक्षा, ये हेबियस कॉर्पस, सर्शियोरी, ये मैंडेमस, ये मैं हिंदी इंग्लिश आपको दोनों में वहां पे पढ़ा चुकी हूँ, तो कृपया करके आप वहां से रिवाइज करिएगा। तो पाँच प्रकार की रिट हो जाती हैं, ठीक है। तो रिट ज्यूरिसडिक्शन में क्या है, हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उसको मूल अधिकार प्राप्त है, मतलब ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन प्राप्त है। तो देखिए मूल अधिकार का मतलब है यहाँ पे कि उसको ये अधिकार प्राप्त है और उनको विशेष अधिकार नहीं है, क्योंकि आपको तो पता है रिट हमारी हाई कोर्ट भी तो इश्यू करती है आर्टिकल 226 के अंदर, पढ़ाई होगा आपने आर्टिकल, मैं ही पढ़ा चुकी हूँ, पढ़ा होगा क्या, आर्टिकल 226 के अंदर रिट जारी करने का अधिकार हमारी हाई कोर्ट को भी मिलता है, तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट का विशेष अधिकार नहीं रह जाता।
ठीक है? और ये हम अभी आपको बता चुके हैं कि मूल अधिकार है सुप्रीम कोर्ट का, बट विशेष नहीं है। और देखिए आपको ये मैं पढ़ा चुकी हूँ, आप फिर भी यहाँ पर रिवाइज करा रही हूँ कि जो रिट जुरिस्डिक्शन होती है, जो रिट क्षेत्र अधिकार होता है, वो हमारी जो हाई कोर्ट का ज्यादा होता है सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि हाई कोर्ट है वो संवैधानिक मामलों के अलावा अन्य मामलों पे भी रिट लगा सकती है, आप रिट लगा सकते हो, जबकि सुप्रीम कोर्ट में आप सिर्फ संवैधानिक मामलों को लेके ही रिट लगा सकते हो। पर हमारी जो संसद है उसको ये पावर है कि वो चाहे तो सुप्रीम कोर्ट को भी वैल्यू दे सकती है, सुप्रीम कोर्ट को भी अलाउ कर सकती है अन्य मामलों में रिट लगाने के लिए, बट अभी अलाउ नहीं किया गया है, जब कभी करा जाएगा तो पता चल जाएगा आपको, ठीक है। और आपको एक और मैं यहीं पे बताऊं, जो कि क्षेत्र अधिकार के मामले में जो न्याय होगा, जो जूरिस्डिक्शन होगी क्षेत्राधिकार के मामले में, तो वो सुप्रीम कोर्ट के पास में ज्यादा होती है, क्योंकि क्षेत्र के हिसाब से आप, आप समझ सकते हो सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है वो पूरे भारत पे चलेगा, बस जो हाई कोर्ट का निर्णय होता है वो एक देश के लिए ही चल, सॉरी एक राज्य के लिए ही चलता है। यूपी की हाई कोर्ट का निर्णय यूपी में ही चलेगा, कर्नाटका वाले क्यों मानेंगे यूपी की हाई कोर्ट का निर्णय, ठीक है। बट जो सुप्रीम कोर्ट की आ, कोई निर्णय आ जाता है तो वो पूरी भारत को मानना होगा। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो अधिकार जिसको ज्यादा मिला है वो सुप्रीम कोर्ट को मिला है, हाई कोर्ट को कम है। तो आप हल्का सा याद रख सकते हो। अब तीसरी जो उनकी पावर है वो है हमारी अपीलीय क्षेत्राधिकार, ठीक है, जिसे कहा जाता है एपेलिएट जूरिस्डिक्शन। तो उसके मामले में हमारे तीन आर्टिकल हैं, वो बात एक तो आर्टिकल 132, आर्टिकल 133 और आर्टिकल 134। तो आर्टिकल 132 हमारा बात करता है कि संवैधानिक मामलों में जो हमारी अपील करने का अधिकार है वो, आर्टिकल 133 बात करता है सिविल मामलों में अपील करने का अधिकार, आर्टिकल 134 हमारा बात करता है आपराधिक मामलों में हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में अपील करने के अधिकार। तो देखिए आप अपील का मतलब समझ सकते हो, पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से अपील हाई कोर्ट में करी जाती है, हाई कोर्ट से अपील सुप्रीम कोर्ट में। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं हाई कोर्ट से अपील सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है। अब चौथा यहाँ पे आती है सलाहकार क्षेत्राधिकार, एडवाइजरी जूरिस्डिक्शन। तो मैं आपको अभी आर्टिकल 143 के अंदर कितनी बार बता चुकी हूँ, और देखिए थोड़ा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, तो पूछा जा सकता है कि कौन से आर्टिकल के तहत जो राष्ट्रपति हैं वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकते हैं। तो ये आर्टिकल 143 के अंदर आता है, और जिसे पांच पीठ कम से कम लोग होने चाहिए, उसमें पांच जज होने चाहिए, तभी वो राष्ट्रपति को सलाह दे सकते हैं। और यहीं पे मैं आपको बता दूं, राष्ट्रपति ने उनसे सलाह मांगी तो उस वो सलाह पे काम करने के लिए बाध्यकारी नहीं होते हैं, उनकी मर्जी है, राष्ट्रपति जी की मर्जी है सलाह मानना या ना मानना, ठीक है। और एक हो, इसको आप सलाहकार क्षेत्राधिकार को बोल भी सकते हैं, सलाह को परामर्श भी बोलते हैं, तो इसलिए आप इसे ऐसे भी थोड़ा याद रख सकते हो, परामर्श क्षेत्राधिकार। अब नेक्स्ट है हमारा अभिलेख का न्यायालय, एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, ठीक है। किसी को कमेंट सेक्शन में भी डाउट था तो कृपया करके वेट कीजिएगा, आपका टॉपिक आने में आपका क्वेश्चन जो भी आपका डाउट है वो जरूर पढ़ाया जाएगा।
तो यहाँ पे क्या है, देखिए यहाँ पे इसमें आप दो पार्ट में पढ़ेंगे, एक तो आता है आर्टिकल एक सौ उनतीस में। तो पहले पार्ट में हम पढ़ेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो भी फैसले लिए जाएँगे वो पूरे देश में जितनी भी कोर्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उनके लिए वो कानून खुद पे खुद ही बन जाएँगे, स्वतः ही रूप से वो कानून बन जाएँगे। तो ऐसी के फैसले विधिक मतलब कानून बन जाते हैं। एग्जाम्पल 1973 में जो केशवानंदा भारती वाला केस था, उससे बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, जो संविधान का मूलभूत ढांचा है, वो आया था। तो अब वो मतलब आ गया तो वो जो जितनी भी भारत में हाई कोर्ट है, जितनी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, वो उनके लिए कानून बन जाते हैं। मतलब अभिलेख का न्यायालय का मतलब यहीं पे है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जितने भी रिकॉर्ड हैं, जितने भी अभिलेख हैं, वो सब उनके लिए कानून बन जाते हैं। अब आपको इसमें दूसरा पॉइंट याद रखना है कि हमारी जो कोर्ट है, जो सुप्रीम कोर्ट है, उसके पास में ये भी अधिकार है कि उनके कोई डिसीजन की अवमानना करता है, न्यायालय की अवमानना के लिए दंडित करने का अधिकार है। अब ये न्यायालय की अवमानना क्या होती है, ये दो प्रकार की हो सकती है, या तो सिविल अवमानना हो सकती है या आपराधिक अवमानना हो सकती है। ठीक है, सिविल और ये इधर आपराधिक में हो गया क्रिमिनल। तो देखिए सिविल अवमानना का मतलब है कि अगर कोई व्यक्ति, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को स्वेच्छा से आ, या कि, स्वेच्छा से किसी फैसले, आदेश या न्यायाधीश के मानने से मना कर दे, ठीक है, तो ये तो हो जाती है सिविल अवमानना। आपराधिक में क्या आ जाएगा, आपराधिक में आ जाएगा कि ऐसी किसी सामग्री या किसी चीज का प्रकाशन करना जिसमें न्यायालय की स्थिति को तो बहुत ही नीचे दिखा देना, उसका आंकड़ा है जो, उसका जो साइज है उसको कम करके दिखाना, न्यायालय को बदनाम करना, न्यायिक अगर कोई प्रक्रिया चल रही है तो उसमें बाधा पहुंचाना, न न्यायिक प्रशासन है जो उसे किसी प्रकार से तरीके से रोकना। तो ये वाली जो हमारी जो बातें आ जाती हैं आपराधिक मामलों में आ जाती हैं। अब यहीं पे मैं आपको एक बता दूं, आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है कि यदि आपने जैसे टीवी में डिबेट देखी होंगी, आपको कुछ लोगों के माइंड में डाउट आ रहा होगा, तो देखिए डिबेट जैसे होती है न्यायालय के ऊपर होती है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर या किसी भी चीज़ के ऊपर, तो वो डिबेट कर सकते हैं, ठीक है। उन डिबेट में उन्हें परमिशन है कि अगर कोई रिपोर्ट आती है किसी भी कमीशन की, कि उस रिपोर्ट पे वो निष्पक्ष बात कर सकते हैं, उचित आलोचना कर सकते हैं, ठीक है। उचित आलोचना का मतलब है यहाँ पे, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कहते हैं इसको इंग्लिश में। तो इसका मतलब है कि उनको परमिशन है कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करने की। जैसे कि आप उचित आलोचना कर सकते हो कि आपको लेक्चर में ये पसंद नहीं आ रहा है, आप ऐसे इंप्रूव करिएगा, ये करिएगा, ये मत करिएगा। तो ये तो हो गई एक उचित आलोचना। आप सुप्रीम कोर्ट के केस में इसे समझ सकते हो कि देखिए आपको एक मैं हल्का सा बेसिक आइडिया दूं, जो इस टाइम पे जो हमारे भारत में जो केस पेंडिंग है, जो ठीक है केस पड़े हुए हैं, वो करीब साढ़े तीन लाख, सॉरी साढ़े तीन करोड़ के करीब जो केस हैं वो पड़े हुए हैं। तो जिनमें से हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में लगभग केस पड़े हुए हैं साठ हज़ार। ये लगभग मैं बोल रही हूँ आपको, ये नहीं कि एकदम यही डाटा ही टाइम के हिसाब से ऊपर नीचे होता रहता है, पर 2019 का डेटा था। और हाई कोर्ट में जो केस हैं वो लगभग हमारे हैं कुछ चौवालीस लाख पिछहत्तर हज़ार के करीब। और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं, जो जिला न्यायालय हैं, उसमें तीन तीन करोड़ चौदह लाख के करीब केस पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो आप इस प्रकार से समझ सकते हो कि कुछ साढ़े तीन करोड़ के हिसाब से कुछ केस पेंडिंग हो जाते हैं। ठीक है, तो आप हल्का फुल्का ये याद रख सकते हो कि भारत में जो सबसे ज़्यादा केस पड़े हुए हैं वो तो आते हैं जिला न्यायालयों में, उसके बाद में हाई कोर्ट में और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में। एग्जैक्ट नंबर याद करने की जरूरत नहीं है, बस एक थोड़ा ये याद रख सकते हो कि सबसे ज़्यादा कहाँ पे केस पड़े हुए हैं। तो देखिए अब आपको पता चल गया, ये रिपोर्ट आ गई कि इतने केस पड़े हुए हैं, तो आप इन पे बहस कर सकते हो। इस, इस पे अगर आप बहस करोगे तो इसमें कोई न्यायालय की अवमानना नहीं है, ये आपराधिक नहीं माना जाएगा। अब बहस आपकी किस प्रकार की होनी चाहिए, वो होनी चाहिए आपकी उचित आलोचना होनी चाहिए कि मतलब कि हमारी कोर्ट को ये करना चाहिए, इस प्रकार का सिस्टम लाना चाहिए, या कुछ आप उनको कुछ जो उनमें कमियां हैं, ठीक है, उनको आप बता सकते हो। बट ये नहीं कि आप उसकी जो न्यायिक जो वैल्यू है, जो न्यायालय की स्थिति को कमतर नहीं आंक सकते हो किसी भी मामले में, ठीक है। तो आगे होगा आपको ये हल्का सा समझ। और जो नेक्स्ट है वो है हमारी न्यायिक समीक्षा, जिसे न्यायिक पुनरावलोकन भी बोला जाता है, जुडिशियल रिव्यू, जो कि आर्टिकल एक सौ सैंतीस में आती है। इसका मतलब है कि ऐसी स्वयं सुप्रीम कोर्ट है वो स्वयं सुधार की संस्था है। इसका मतलब अभी आपने, मैंने बिल्कुल आपको इसी वीडियो में पढ़ाया है, प्रथम जज केस, द्वितीय जज केस, कैसे सुप्रीम कोर्ट ने अपने जो पहले निर्णय लिए गए थे उनको बदल दिया गया, ठीक है। और आप न्यायिक समीक्षा में इसमें ये समझ सकते हो कि अगर कोई भी गवर्नमेंट, सरकार कोई नियम कानून लाती है तो हमारी सुप्रीम कोर्ट उसे ये देखेगी कि संवैधानिक है कि नहीं, ये भी हमारी सुप्रीम कोर्ट ही इस पर डिसाइड करेगी। अब इसमें कुछ अन्य शक्तियां भी हैं जो हमारी सुप्रीम कोर्ट को दी गई हैं। तो देखिए अन्य शक्तियों में आप सबसे ज़्यादा इसमें याद रख सकते हो कि जो हमारी संविधान की व्याख्या कौन करते हैं, प्लीज़ प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो करते हैं हमारे इकलौता व्याख्याकार है हमारी संविधान के, वो है हमारी सुप्रीम कोर्ट। संविधान का संरक्षक कौन है, वो हमारी सुप्रीम कोर्ट है। और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई भी विवाद आ जाए उसका निपटारा सुप्रीम कोर्ट में ही किया जा सकता है, हाई कोर्ट में नहीं किया जा सकता है। और एक न्यायिक अधीक्षण, इसका मतलब ये शक्ति भी सुप्रीम कोर्ट को प्राप्त है। इसका है कि जो देश के सभी न्यायालय हैं, जो नीचे वाले सुप्रीम कोर्ट से सभी न्यायालय हैं, उन पर नियंत्रण है हमारी सुप्रीम कोर्ट का। इस प्रकार आप कुछ अन्य शक्तियों में इसको याद रख सकते हो। अब देखिए यहाँ पे ये आर्टिकल हैं, ये आपको कुछ याद रखने हैं। तो देखिए मैं इनमें आपको सारे आर्टिकल इसी वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ मैं, ठीक है।
फिर भी आपको होमवर्क है, आपको वीडियो दोबारा से देखनी है और ये वाले आर्टिकल देख के याद करने हैं, एकदम से याद नहीं करने हैं, समझने हैं। पहले आप अच्छे से समझिएगा, बाद में याद करने की कोशिश करिएगा। तो आर्टिकल 124 हमारा बात करता है उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में। आर्टिकल 124 ए, यहाँ पे आप ए आया था, ये आया था national judicial appointment commission NJAC, जिसे कि हटा दिया गया, कोई ये है नहीं, इसे असंवैधानिक करार दे दिया गया। आर्टिकल 129 बात करता है जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है वो अभिलेख न्यायालय के रूप में है, ठीक है। अब आपको बताना है आर्टिकल 131 किस बारे में बात करता है, 32, 33, 34 सभी इस वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। आर्टिकल 141 हमारा बात करता है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो भी कितने उनके कानून जो सब आएंगे वो बाकी सभी न्यायालयों पर लागू होंगे। और आर्टिकल 143, चलो मैं ही बता देती हूँ आपको, ये बात करता है कि जो राष्ट्रपति जी हैं वो सलाह ले सकते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट से, और उसके लिए कम से कम 5 सदस्यों की जो पीठ है, बैठक है, ठीक है, वो होनी बहुत ज़रूरी है। तो I hope आपको कुछ समझ आया होगा। और देखिएगा इतनी हार्ड तो नहीं है, आप एक बार और देखोगे तो आपको ये याद हो जाएगा। जल्दी से मैं इसे रिवाइज करा देती हूँ। हम पढ़ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट हमारा लिया गया है, सॉरी हम हाँ सुप्रीम कोर्ट पढ़ रहे हैं, पर जो हमारे यहाँ पे न्यायालय की जो व्यवस्था है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से ली गई है। और यहाँ पे हमने पढ़ा कि सुप्रीम कोर्ट में अब इस टाइम पे कितने हमारे जो जज हैं वो 34 हैं, जिसमें से 33 प्लस वन करके मैंने आपको याद करना सिखाया। आर्टिकल 124 बात करता है सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन के बारे में, ठीक है। और ये कॉलेजियम सिस्टम कैसे आया, ये एनजेएसी क्या है, हम ये पढ़ चुके हैं, इनकी योग्यता पढ़ चुके हैं, और इनका कार्यकाल न्यूनतम एज कुछ नहीं है, मैक्सिमम रिटायर कब होंगे, 65 साल पे होंगे, ठीक है। हम इनकी शपथ देख चुके हैं, त्याग पत्र देख चुके हैं, और न्यायाधीश को कैसे हटाया जाता है हम ये भी देख चुके हैं, जो कि एक महाभियोग की प्रक्रिया जैसा होता है, पर उसके लिए शब्द संविधान में महाभियोग यूज नहीं है, ठीक है। और हम ये भी देख चुके हैं कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश क्या है, तदर्थ न्यायाधीश। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको देखिए ये यहाँ पे याद रखना बहुत जरूरी है कि या तो संवैधानिक मामलों में कोई बेंच बनानी हो या राष्ट्रपति की सलाह के लिए कोई बेंच बनानी हो जो कि 143 में वो मांगते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में कम से कम 5 जज की बेंच होनी चाहिए, कम से कम 5, ठीक है। अब मैक्सिमम तो वो अपने हिसाब से कितने भी कर सकते हैं। हमने सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार देख लिए यहाँ पे, ठीक है, न्यायाधीश अधिकार हो गया, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, अपीलीय क्षेत्राधिकार और सलाहकार क्षेत्राधिकार, अभिलेख का न्यायालय, न्यायिक समीक्षा, ठीक है, ये सब हम बहुत अच्छे से देख चुके हैं और ये कुछ आर्टिकल्स हैं। तो देखिए आपको रिवाइज, अभी हमने इतनी बड़ी वीडियो पढ़ी बट उसे रिवाइज करने में 2-3 मिनट का ही टाइम लगता है। तो ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप जैसे ही वीडियो देखें उसे हाथों हाथ रिवाइज कर लें, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बट चीज़ें आपको अच्छे से याद होंगी और उसमें आपका ही फायदा है।
और धन्यवाद वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो पसंद आती है तो कृपया करके लाइक करिएगा, अगर पसंद नहीं आती है तो आप फ्री हो डिसलाइक करने के लिए, पर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो में क्या और सुधार किया जा सकता है या आपको पसंद नहीं आ रही है। और क्वेश्चन सॉल्व करते रहिएगा और अपने स्वास्थ्य का अच्छे से ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, आपका दिन अच्छा हो।